जैसे ही आपका implantation सक्सेसफुल होता है, आपको ये symptoms देखने को ज़रूर मिलेगा। बहुत सारी महिलाएं ये जो symptoms है वो एक्सपीरियंस करती हैं। अगर मैं अपनी बात करूँ तो मैंने भी अपने प्रेगनेंसी के ये symptoms, खासकर ये इनिशियल symptoms जो था, मैंने एक्सपीरियंस किया था एंड इसके बाद ही मुझे जो भी symptoms थे वो देखने को मिले थे। तो इस symptoms को सबसे पहले कि आपको पहचानना है, इस लक्षण को पहचानना है। कई महिलाएं जो कि प्रेगनेंसी के लिए नहीं ट्राई कर रही होती और उनको ये symptoms आता है तो वो इसको पीरियड समझ लेती हैं। इसलिए आपको कैसे पता चलेगा कि ये जो है implantation bleeding है, ये पीरियड नहीं है और आप प्रेग्नेंट हो चुकी हैं। implantation bleeding कैसे आता है, सबसे पहले तो हम बात करें, जैसे ही एग और स्पर्म आपस में मिलते हैं, फर्टाइल होते हैं, उसके बाद कुछ दिनों के बाद वो सेल्स में डिवाइड होने लगते हैं। सेल्स में जब डिवाइड होते हैं तो उसके बाद वो आते हैं आपके यूट्रस में। अब यूट्रस में आके जहाँ वो लाइनिंग थिक है, जहाँ उसका जो दीवार बना हुआ है चिपकने के लिए, अब एम्ब्रो आएगा उस दीवार पे इस तरीके से चिपकेगा, फिट होगा वहाँ पे अगर माने तो। तो जैसे ही वो चिपकता है यूट्रस की लाइनिंग में, वहाँ से आपको एक आध दो तीन चार ड्रॉप्स ब्लड के देखने को मिलेंगे। ब्लड जो है वहाँ से निकलेगा, bleeding आपके प्राइवेट एरिया से आएगा एंड वो होता है implantation bleeding, यानी कि एम्ब्रो इम्प्लांट हुआ और उसके बाद जो bleeding देखने को मिला उसे हम implantation bleeding कहते हैं। ये कब होता है? implantation सक्सेसफुल होता है, ये आपके ओवुलेशन के बाद सातवें, आठवें, नौवें, दसवें इन दिनों में भी देखने को मिल सकता है, या फिर ये भी हो सकता है कि जिनके पीरियड साइकिल थोड़ी डिफरेंट है उनको ये अपने पीरियड डेट के दिन भी देखने को मिल सकता है। जो मुझे खुद डेट के दिन ये symptoms मुझे महसूस हुए थे, तो इसलिए जिनको डेट के दिन ये देखने को मिलता है वो महिलाएं इसको पीरियड समझ लेती हैं। अब कैसे आप implantation bleeding को पहचानोगे? देखो, पीरियड जब आने वाला होता है वो बहुत सारी महिलाओं को ब्राउन डिस्चार्जेस भी फील होते हैं। ब्राउन डिस्चार्जेस के बाद धीरे धीरे उनका फ्लो बढ़ता है, क्रैम्पिंग उनको महसूस होती है, क्रैम्पिंग का भी जो इंटेंसिटी है, पेन है यानी वो भी बढ़ता है, bleeding भी फ्लो में होता है, रुकता नहीं है। लेकिन implantation bleeding क्या होता है कि जब implantation bleeding आती है वो एक से दो दिन ही रहती है और उसमें फ़्लो बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं होता है, सिर्फ आपको स्पॉटिंग देखने को मिलेगा। या तो वो आपको सिर्फ एक दिन ही स्पॉटिंग देखने को मिला, सिर्फ उसी समय देखने को मिला, हो सकता है सिर्फ उसी समय आया, उसके बाद कभी नहीं आया, या फिर एक से दो दिन भी implantation bleeding आपको एक्सपीरियंस हो सकता है, लेकिन उसका फ़्लो ज़्यादा नहीं होगा। और implantation bleeding के साथ अगर आपको क्रैम्पिंग भी थोड़ी बहुत महसूस हो रही है पेट में, तो उसकी भी जो इंटेंसिटी है वो ज़्यादा महसूस नहीं होगी, वो बहुत ज़्यादा दर्द फील नहीं होगा। क्रैम्पिंग अब कहाँ महसूस हो सकता है? क्रैम्पिंग आपको अपने पेट के निचले सतह में महसूस हो सकता है क्रैम्पिंग, या फिर आपको लेफ़्ट या राइट साइड में किसी समय आपको क्रैम्पिंग महसूस हो सकता है, जो implantation cramp होता है। तो इस तरीके से आप क्रैम्पिंग और implantation bleeding को पहचान चुकी हैं। और अगर आप एक्सपीरियंस कर रही हैं, मुझे बहुत सारे कमेंट्स आते हैं कि मुझे बताइए क्या मैं पीरियड में हूँ या implantation bleeding है, तो अगर आपके पीरियड भी जो है वो रुक रुक के एक एक दिन आया, फिर दूसरा दिन गैप हुआ, फिर तीसरा दिन आया, ऐसे मुझे कमेंट्स आते हैं। तो अगर रुक रुक के आ रहे हैं तो वो पीरियड है, लेकिन implantation bleeding आपको एक बार ही आएगा, वो एक से दो दिन रह सकता है या सिर्फ उसी समय आया और उसी समय चला गया, स्पॉटिंग जैसा आपको दिखेगा, वो implantation bleeding होता है। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया हो। और अगर implantation bleeding हो रहा है आपको तो हो सकता है कि आपने प्रेगनेंसी कंसीव कर लिया है, तो डेट मिस होने दे, उसके बाद आप चेक करें। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट करते जाए। धन्यवाद।